इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Dhootapapeshwar Tribhuvankeerti Rasa Tablet एक जड़ी बूटी खनिज आयुर्वेदिक दवा है, जिसका उपयोग आमतौर पर विभिन्न प्रकार के बुखार से निपटने के लिए किया जाता है। इसमें ज्वरनाशक और एनाल्जेसिक गतिविधियां होती हैं। इसमें सिनेबार, त्रिकटु, पिप्पलामूल, एकोनाइट के साथ अन्य जड़ी बूटियां और खनिज शामिल हैं। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, सांस संबंधी समस्याओं से निपटने में फायदेमंद। दो, यह आपके समग्र स्वास्थ्य और खुशहाली को बेहतर बनाने में मदद करता है। तीन, इसका उपयोग फ्लू या हल्के बुखार से राहत पाने के लिए किया जाता है। चार, उपयोग से पहले लेबल को ध्यान से पढ़ें। पाँच, बच्चों की पहुंच से दूर रखें। छह, ठंडे और सूखे स्थान में रखें।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।